अब लोग को पता है कि consecutive natural numbers क्या होते हैं consecutive numbers मतलब जो line wise series में आते हैं continuation में उसे हम consecutive numbers बोलते हैं like 3,4,5 ठीक है उसके बाद 1,2,3 जो continuation में आते हैं वो natural numbers हैं तो हम क्या करेंगे कि let the first consecutive natural number be x हमारा first number natural क्या हो गया x हो गया तो हमारा दूसरा consecutive number क्या होगा दूसरा उसमें हम plus 1 कर देंगे जब में line wise चाहिए तो एक हो गया x, दूसरा हो गया x plus 1 और third हो गया x plus 2 ठीक है आप question में यह दिया गया है कि जब हम इन तीनों को plus करते हैं तो हमारा answer क्या आता है 24 ठीक है natural number is 24 अब हमको इस equation को solve करना है equation बनाना आई है आप लोगों कि हमने पहला consecutive numbers निकाले क्या होता है पहला number x है तो दूसर number x plus 1 होगा और तीसर number x plus 2 होगा ठीक है फिर हमने उसके according यह 24 जमा लिया फिर 3x है 1x, 2x and 3x तो हमने जब xx को plus क्या तो क्या है 3x और numbers क्या है 1 plus 2 3 plus 3 is equal to 24 3x is equal to 24 minus 3 plus 3 यहा था दूसर एंट में गया तो minus 3 हो गया then 3x is equal to 24 में से 3 जाएगा तो इतना बचेगा 21 बचेगा x के साथ 3 multiply में है दूसर साइट जाएगा ट्रिक्या हो जाएगा 21 अपॉन 3 हो जाएगा x is equal to 3 1s are 3, 3 7s are 21 तो हमारी x के value क्या है 7 मतलब हमारा जो consecutive consecutive first number था वो क्या था? first number x था? x था ना तो क्या हो गया 7? दूसर नमबर क्या था? second number x plus 1 था x plus 1 तो क्या हो जाएगा? 7 plus 1 is equal to 8 और third number क्या है हमारा? x plus 2 तो 7 plus 2 हो जाएगा कितना? 9 तो हमारे consecutive तीन नमबर जो हमें चाहिए था वो कौन-कौन से हो गया? 7, 8 and 9 अब आप इन तीनों को plus करके देख लिएजिए आप कहां सा 24 या आएगा तो आपको मतलब आपने जो किया है वो ब्ल्कुल राइट है तंक्स नवाचिंग कर दो लाइगेव सब्सक्राइब के शाड़ आप सोड़ किया ना आपको काईगा तो प्रवास्दीयों काईगा है